Hi everyone, welcome to Learn with me. This is Sheenam Kataria. अगर अभी तक आपने लर्न विद मी को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe to Learn with me. Russian president, Russia के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन, आप ये पिक्चर देख रहे हैं, ये है व्लादिमीर पुतिन। इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी कजाकिस्तान की कैपिटल अस्ताना में। कजाकिस्तान एक सेंट्रल एशियन कंट्री है। वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस में इनके द्वारा India और china के बारे में क्या कहा गया? इन्होंने कहा कि India और china हमारे क्लोज अलाइस है, क्लोज पार्टनर है, और ये दोनों India और china दोनों एशियन जाइंट्स हमेशा जो Russia और Ukraine का कन्फ्लिक्ट चल रहा है उसे शांतिपूर्वक तरीके से रिजोल्व करने के लिए ही कहते हैं कि दोनों के युद्ध को एक शांति, शांतिपूर्वक ढंग से ख़त्म किया जाए। ये व्लादिमीर पुतिन के द्वारा कहा गया प्रेस कॉन्फ्रेंस में। Russian President Russian President Vladimir Putin on Friday described India and China as close allies and partner. India और china हमारे क्लोज पार्टनर हैं और ये दोनों एशियन जायंट्स हमेशा यही बात करते हैं, डायलॉग से रिजोल्व किया जाए Ukraine के कन्फ्लिक्ट को, एक शांति के ढंग से रिजोल्व किया जाए। देखिए, प्राइम मिनिस्टर जो नरेंद्र मोदी हैं, हमारे भारत के प्राइम मिनिस्टर, इन्होंने कल जब एससीओ की समिट हुई थी तब ये व्लादिमीर पुतिन से मिले थे। तब इन्होंने व्लादिमीर पुतिन को यही बोला था कि today's era is not a war, कि आज का जो इरा है वो युद्ध का इरा नहीं है। आप दोनों को, Russia और Ukraine दोनों को बैठ के शांतिपूर्वक ढंग से अपनी लड़ाई को ख़त्म करना चाहिए, डिप्लोमेसी और डायलॉग से ख़त्म करना चाहिए। ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के शब्द थे। इन्होंने व्लादिमीर पुतिन को बोला भी था ये इरा एक युद्ध का इरा नहीं है। और यहाँ पे देखिए, Putin made the remarks during a press conference in Kazakhstan. देखिए, कजाकिस्तान की कैपिटल अस्ताना में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इनके द्वारा India और china के बारे में ये कहा गया। ये विजिट पर थे और वहाँ पे इनकी first Russia Central Asia summit हो रही थी, जिसमें जो प्रेसिडेंट थे Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan, वो आपस में बात कर रहे थे कि कैसे अलग-अलग एरिया में अपने आप को एक्सपेंड किया जा सकता है Russia के साथ। Talking about the potential mediatory role of China and India at negotiation with Ukraine, वो china और India के बारे में ही बात कर रहे थे। पुतिन ने कहा, बीजिंग और New Delhi always talked about the need to build a dialogue and solve the conflict peacefully, state owned TASS news agency. देखिए, रशियन की जो न्यूज एजेंसी है तास, उनके द्वारा ये बात कही गई है कि Russia के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने यही कहा है कि बीजिंग और न्यू दिल्ली हमेशा हर चीज़ों को जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है उसको हमेशा यही बात करते हैं, उसे डायलॉग से ख़त्म किया जाए, उसे पीसफुली ख़त्म किया जाए। आगे रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने ये कहा, we know their position, these are our close allies and partner, we respect their position, Putin stressed. उन्होंने कहा हम उनकी पोजीशन जानते हैं, वो हमारे क्लोज अलाइज हैं, पार्टनर हैं, हम उनकी पोजीशन की रिस्पेक्ट करते हैं।
आगे देखिए, India has not yet condemned the Russian invasion of Ukraine. देखिए, रशिया और यूक्रेन की जो लड़ाई हुई है, इंडिया ने अभी भी रशिया को कंडेम नहीं किया है। इंडिया ने हमेशा यही बोला है कि डिप्लोमेसी और डायलॉग से चीज़ों को ख़त्म करना है, शांतिपूर्वक तरीके से ख़त्म करना है। देखिए, फरवरी से ये युद्ध चलता आ रहा है, इंडिया ने एक बार भी ऐसा नहीं कहा कि हम रशिया की निंदा करते हैं, नहीं। India has not uh, yet condemned the Russian invasion of Ukraine and it has been maintaining that the crisis must be resolved through diplomacy and dialogue. In a bilateral meeting with President Putin on the sideline of the annual summit of the Shanghai Cooperation Organization in Samarkand, आपको पता होगा कि उज़्बेकिस्तान में, उज़्बेकिस्तान के समरकांद में एससीओ की समिट हुई थी। वहाँ पर भी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने यही कहा था पुतिन से कि डायलॉग से, डायलॉग से, डिप्लोमेसी से सारी चीज़ें ख़त्म करनी चाहिए, जो युद्ध की शत्रुता है उसे ख़त्म किया जा सकता है। और ये भी बोला था, I know today's era is not a war, we discuss this issue with you on phone several times that democracy, diplomacy and dialogue touch the entire world. Prime minister Narendra Modi के द्वारा ये भी बोला गया था कि देखिए, हमने फ़ोन पे भी बड़ी बार ये चीज़ डिस्कस की है कि सारी चीज़ों को डेमोक्रेसी, डिप्लोमेसी और डायलॉग से ख़त्म किया जा सकता है। अब हमें अपॉर्चुनिटी मिली है आपके साथ फेस टू फेस बात करने की, तो हम यही चाहते हैं कि आप शांतिपूर्वक इस युद्ध को ख़त्म करें। ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा एससीओ समिट में बोला गया था। और देखिए, on the sidelines of the SCO summit जो पुतिन थे, व्लादिमीर पुतिन, वो चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग से भी मिले थे और शी जिनपिंग ने भी रेस किए थे क्वेश्चन एंड कंसर्न। देखिए, जो चाइना है, चाइना ने भी इंडिया की तरह कभी भी रशिया को कंडेम नहीं किया कि आपने यूक्रेन के साथ ये किया। चाइना भी यही बोलता है कि आप इसे शांतिपूर्वक तरीके से ख़त्म करें। This was perhaps for the first time in over six months of Russia Ukraine war China, which remained a steadfast ally of Moscow. China ने मॉस्को का हमेशा साथ दिया है and decline to condemn the invasion. उसने कभी भी कंडेम नहीं किया इंडिया की तरह और हमेशा यही कहा है कि सारी चीज़ों को शांति के तरीके से सोल्व करना चाहिए। We highly value the balance position of our Chinese friends. ये व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि हम जो हमारा जो चाइनीज फ्रेंड्स हैं उसकी बैलेंस पोजीशन की हम वैल्यू करते हैं when it comes to the Ukraine crisis. We understand your question and concern about this, कि हम आपके क्वेश्चन और कंसर्न को समझते हैं। और देखिए, जो शी जिनपिंग है और पुतिन है वो उनके क्लोज रिलेशन है, माना जाता है ना रशिया और चाइना भाई भाई हैं। Maintain close personal relation in the दस साल हो गए उनके क्लोज रिलेशन चलते आ रहे हैं और हमेशा बीजिंग खड़ा रहा है रशिया के लिए, मॉस्को के लिए। रशिया की कैपिटल है मॉस्को। और उसने रशियन इन्वेजन जो यूक्रेन में किया गया था उसे कभी भी कंडेम नहीं किया। But even though it officially assert that it maintains a neutral stance on the Ukraine issue, हमेशा वो न्यूट्रल ही रहा है इंडिया की तरह china.
लास्ट मंथ पुतिन ने जब वो टेलीविज़न पे अपना एड्रेस दे रहे थे पूरे नेशन को, उन्होंने एक चीज़ बोली कि मेरे मतलब कि मैं अपनी टेरिटरी को प्रोटेक्ट करता रहूँगा जब तक मतलब मैं हारूँगा नहीं। वो उन्होंने बोला था Russia will use all the means at its disposal to protect its territory, warning the West that this is not a bluff. उन्होंने जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं उन्हें एक वार्निंग की तरह कहा, क्योंकि देखिए वेस्टर्न कंट्रीज आज के टाइम पर रशिया को पसंद नहीं करती, क्योंकि रशिया ने जो यूक्रेन पे किया है, अब वेस्टर्न कंट्री यूक्रेन के साथ खड़ी हैं, यूक्रेन की मदद कर रही हैं। और अर्ली सितंबर में Ukraine forces have swiftly recaptured, जो यूक्रेन फोर्सेस थी वो भी थोड़ा सा मजबूत बन गई थी। जो एरिया रशिया हड़पने वाला था या हड़प चुका था उसको यूक्रेन ने वापस भी लिया था। बट अभी भी सिचुएशन रशिया और यूक्रेन में सही नहीं हुई है। अभी आपको पता ही होगा कि यूक्रेन ने क्या किया, सबसे पहले रशिया का क्राइमिया का ब्रिज तोड़ा और रशिया ने उसके अगेंस्ट बहुत बड़ा हार्श रिस्पॉन्स दिया। यूक्रेन के कैपिटल कीव पे अटैक किया, कीव के कुछ डिस्ट्रिक्ट पे अटैक किया, वहाँ पे सिविलियन की लोगों की जान चली गई, इंफ्रास्ट्रक्चर ख़राब हो गया। ये युद्ध कब ख़त्म होगा अभी ये कुछ नहीं पता है। Thank you for watching this. Like, share and subscribe for more current update.